जय हिंद दोस्तों, जैसे कि आपको पता है हमने एक सीरीज़ शुरू की है और ये सीरीज़ है हिमाचल प्रदेश की। ये हिमाचल के जितने भी एग्ज़ाम होते हैं उस के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें हमने जो लाहौल स्पीति का इतिहास है उसको कवरअप कर लिया है और जो मंडी का इतिहास है उसको शुरू किया हुआ है। कम से कम 35 वीडियो आपको प्लेलिस्ट में देखने को मिलेगी और आप Bihari Quest नाम से सर्च कर सकते हैं, ये वीडियो आपको देखने को मिलेगी। साथ में जो क्या होता है, ये वीडियो के साथ साथ ही आपको क्या किया जाता है, पाँच क्वेश्चन दिए जाते हैं और दूसरे दिन उसको अच्छे से बताया जाता है। तो ये क्या हो जाता है, एक प्रकार का आपका एमसीक्यू हो जाता है और उसकी एक्सप्लेनेशन दी जाती है काफ़ी डिटेल में। वो आपके सेंटर और स्टेट के एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट पोर्शन है, तो आपको वो उसको नहीं छोड़ना है, उसको भी देखना है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, एक अन्य सीरीज़ शुरू की है जिसमें हिंदी और इंग्लिश एग्ज़ाम पार्ट वन हमने कर लिया है और टू आज मैं अपलोड करूँगा, तो उसको भी ज़रूर देखिए, वो भी आपके एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और ये आपके स्टेट के एग्ज़ाम हो या सेंटर के एग्ज़ाम हो, वहाँ पर ये हेल्प कर सकती है। तो शुरू करते हैं आज का जो लेक्चर है। तो ये है केशव सेन। हमने इससे पहले साहिब सेन और साथ में नारायण जो सेन थे उसके बारे में बात कर ली है। आज हम केशव सेन के बारे में बात करेंगे। और केशव सेन जब राजा बनता है तो ये पंद्रह सौ पचानवे में बनता है। इसके समय में क्या होता है कि जो मंडी का माहौल है वो काफ़ी पीसफुल है, शांति है वहाँ पर। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या होती है, इसका एक पुत्र है और वो क्या करता है, एक मोनूमेंट बनाता है। मोनूमेंट को बोलते हैं हिंदी में स्मारक। तो ये जो व्यक्ति है ये स्मारक बनाता है किसकी याद में, अपने पिताश्री की याद में। और ये जो स्मारक है ये वरशिला, वरशिला है। तो आपके लिए इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, आपसे पूछ सकते हैं कि वरशिला स्थल कहाँ पर है या वरशिला, वरशिला स्मारक कहाँ पर है। तो ये मंडी में देखने को मिलता है। दूसरी बात क्या है कि ये जो है सुकेती रिवर के आस पड़ोस में है। तो सुकेती रिवर जो है कुल्लू से आती हुई सुकेत रियासत से बहती हुई मंडी में भी बहती है और बाद में क्या बनती है, ये ट्रिब्यूटरी बन जाती है किसकी, जो ब्यास हमारी नदी है उसकी। तो ये एक हिस्टोरिकल मतलब मॉन्यूमेंट है, क्योंकि <clears throat> ये क्या करता है, डिफरेंट डिफरेंट जो किंग हुए हैं मंडी के, उस उनकी जो बैकग्राउंड है उसके बारे में हमें बताता है। नेक्स्ट वन जो किंग है वो है हरिसेन। तो आपको यहाँ से अच्छे से समझ आ गया होगा कि हरिसेन जब राजा बनता है तो केशव सेन के बाद बनता है। और ये हरिसेन जो है इसका पुत्र है। और अब इसके समय में कुछ एक काफ़ी घटनाएँ हुई है जिसको हमने क्या करना है, वन बाय वन देखना है। सबसे पहली बात हम जो बात कर रहे हैं, कंटेम्प्रेरी वर्ड जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन एच पी एस में पूछे जाते हैं कि किस राजा के समय में कौन सा राजा था या कौन किसका समकालीन था। तो हरिसेन जैसे मंडी का राजा हुआ तो नूरपुर का राजा उस वक्त जगत सेन था। तो आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और इस जगत सेन को क्या किया, जो आपके मुगल थे, मुगलों ने क्या किया, इसे फौजदार नियुक्त किया। फौजदार ऐसे मान मान के चल सकते हैं आप कि एक हेड नियुक्त किया गया था। और किसने इसको नियुक्त किया, तो जहांगीर ने क्या किया था, इसको नियुक्त किया किया था। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी आती है कि किस मुगल शासक के समय में जो नूरपुर का राजा कौन सा कौन था, तो ये जगत सिंह है, या जहांगीर के समय में मंडी का राजा कौन था, तो ये जो था हरिसेन था। तो ये कुछ एक चीज़ें आपको याद रखनी है अच्छे से, जो आपके पेपर में पूछी जाती है। और इसे फौजदार कहाँ का नियुक्त किया गया था, तो कांगड़ा का। और टाइम कौन, मतलब किस सन की बात है, तो 1618 1618 ईस्वी में ऐसा हुआ। जैसे ही इसे क्या किया जाता है, फौजदार बनाया जाता है, तो इसमें मैं ज़्यादा आ जाती है। मैं आने के बाद क्या होता है, ये व्यक्ति क्या करता है, जो जगत सिंह है बसोली के ऊपर, चंबा के ऊपर और साथ में गुलेर के ऊपर क्या कर, कर लेता है, आक्रमण करता है और उसे क्या करता है, अपने अधीन भी करता है। आगे चलते हैं, तो जब वो चंबा के ऊपर अटैक करता है, जो आपका चंबा है, तो चंबा का उस वक्त राजा जो है पृथ्वी सिंह है। कौन है दोस्तों? पृथ्वी सिंह है। यहाँ पर इनका नाम मैंने इंडिकेट किया है। तो ये जो पृथ्वी सिंह है ये चंबा के राजा है और इनके ऊपर अटैक करता है करता है कौन, जो आपका मतलब जगत सिंह है। और यहाँ से क्या होता है कि इसकी एक दासी है, वो दासी क्या करती है, इसको मंडी ले जाती है और ये मंडी में सतारह वर्ष तक रहता है। और ये किसके समय की बात है, हरिसेन के समय की बात है। तो दोस्तों याद रखना कि हरिसेन के समय में एक दासी है, वो दासी क्या करती है, जो पृथ्वी सिंह है उसको कहाँ ले जाती है, उसको ले जाती है मंडी में। और वहाँ पर मंडी मंडी में क्या रहता है, वो सतारह साल तक रहता है। हरिसेन क्या करता है, उसकी जो शिक्षा दीक्षा है, चाहे राजनीतिक शिक्षा हो चाहे किसी तरह की भी शिक्षा थी, उसकी व्यवस्था करता है। पर धीरे धीरे क्या होता है कि 1640 में, 1640 में जगत सिंह और उसका एक बेटा है राजरूप ने अटैक कर दिया किसके ऊपर, शाहजहाँ। इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों। देखो जहांगीर के साथ उसके अच्छे संबंध रहे हैं, पर जैसे ही जहांगीर के बाद मुगल शासक शाहजहाँ आता है तो उसके ऊपर अटैक कर देता है। और अटैक करने के बाद क्या करता है कि जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, मुग़ल जो है उस वक्त जो मुग़ल है वो क्या करते हैं, आर्मी को भेजते हैं और इसका जो विद्रोह है उसको सप्रेस कर देते हैं। और यही टाइम है जब पृथ्वी सिंह क्या करता है, इसका फ़ायदा उठाता है और हेल्प लेता है। किसकी हेल्प लेता है? वो हेल्प लेता है मंडी और कुल्लू की जो रियासतें हैं उस वक्त उनकी हेल्प लेकर जो ये जगत सिंह है इसके ऊपर अटैक कर देता है। दोस्तों याद रखिए, अटैक कर देता है। और जो ये उसने चंबा का पार्ट अपने अधीन किया था, माना जाता है जगत सिंह ने चंबा, जगत सिंह और चंबा का जो राजा था उनके बीच 20 वर्षों तक संघर्ष चलता रहा था। तो उस पार्ट को क्या करता है, ये वापस ले लेता है। ये हम चंबा की हिस्ट्री में देखेंगे। और साथ में इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि जो जगत सिंह है, चंबा उसके हाथ से चला जाता है और जो मंडी है, मंडी क्या करती है कि उसे कोई टैक्स पे नहीं करती है और जो टैक्स है वो उसे मुगलों को अपने राजकोष से देना पड़ता है। तो धीरे धीरे क्या होती है, सोलह सौ जो चालीस और इकतालीस की बात है, उस वक्त क्या होता है, जग, जगत सिंह की जो पॉपुलैरिटी है या जो पावर है वो क्या हो जाती है, धीरे धीरे ख़त्म हो जाती है। तो आई होप आपको यहाँ तक पता चला होगा। तो आगे चलते हैं, आगे क्या बोला हुआ है। तो नेक्स्ट वन जो किंग आता है मंडी का वो है सूर्यसेन। तो सूर्यसेन जो इंपॉर्टेंट राजा है दोस्तों, ये सोलह के आस पड़ोस से लेकर सोलह तक राजा रहता है। और होता क्या है कि ये जो हरिसेन है इसकी जैसे डेथ होती है उसके बाद ये राजा बनता है। तो इंपॉर्टेंट चीज़ है, हरिसेन के बाद राजा बना। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि जब इसकी मतलब हरिसेन की डेथ होती है तो सूर्यसेन क्या है, नाबालिग है, मीन्स अंडर एज है, और उसका सारा का सारा जो एडमिनिस्ट्रेशन चलाया जाता है ये करोड़िया खत्री एक वजीर है, या ऐसे मान के चलो सारा का सारा प्रशासन इसके द्वारा देखा जाता है। He is very clever, means काफ़ी ही वॉज क्लेवर पर्सन था। और वो क्या करता है कि कहीं ना कहीं किसी तरीके से जो मंडी का शासन है उसे अपने अधीन करना चाहता है। तो ये क्या करता है, जगत सिंह के साथ जो मिस कोलेबरेशन करता है। और ये जगत सिंह कौन है, नूरपुर का राजा है, जिसके बारे में हम पीछे बात कर चुके हैं। तो जगत सिंह भी क्या है, वो भी एक ड्रीमी राजा है। वो जो भी आपकी हिली एरिया है या जो हिमालय की रियासतें हैं उसके ऊपर अटैक करना चाहता है। और इनके बीच सांठ-गांठ हो जाती है। सांठ-गांठ कैसी होती है कि जो ये आपका जगत सिंह है ये करोड़िया खत्री को कहता है कि अगर हम एक प्लान करें कि मैं क्या करूं, अपनी बेटी का विवाह सूर्यसेन से कर, कर दूं, सूर्यसेन जैसे ही बारात लेकर नूरपुर आएगा तो मैं क्या कर दूंगा, उसको उसी वक्त मार दूंगा। तो ये ऐसा क्या है, षड्यंत्र रचाते हैं वो आपस में क्या करते हैं मिलजुल कर। और जो करोड़िया खत्री है वो प्रपोजल रखता है किसका, सूर्यसेन का, किसके सामने, तो सॉरी सूर्यसेन नहीं, जगत सिंह का किसके सामने, सूर्यसेन के सामने जो रखता है प्रपोजल कि ऐसा ऐसा जगत सिंह ने क्या किया है, एक प्रपोजल दिया है कि वो क्या करना चाहता है, जो आपका एक अपनी लड़की की शादी आपके साथ करना चाहता है। दोस्तों यहाँ माफ़ी चाहूँगा, ये नूरपुर की स्पेलिंग गलत लिखी गई है। तो अब क्या होता है, जब वो बारात लेकर जाता है, तो बारात लेकर जब नूरपुर पहुंचता है तो होता क्या है कि जो राजा की वाइफ के मीन्स संकेत है उसको समझ जाता है और वहाँ से क्या करता है, भाग आता है। ये भी स्पेलिंग गलत है फ्रॉम here, तो वहाँ से भाग आता है। होता क्या है कि जैसे ही जो आपका सूर्यसेन भाग कर वापस आ जाता है तो जो जगत जगत सिंह है नूरपुर नूरपुर का, वो क्या करता है कि उसे एक मीन्स अपमान सा फील होता है और वो अपने बेटे को क्या करता है, जो उसका बेटा है राजरूप, उसको कहाँ भेजता है, मंडी भेजता है। और मंडी में भेजने के बाद उनके बीच एक ट्रीटी हो जाती है और साथ में जो खरोड़िया जो ये खतरी है उसका सीक्रेट भी खुल जाता है कि उसने क्या किया था, ये षड्यंत्र किया किया था और उसको पुनिश किया जाता है। तो ये क्या होती है, आपस में उनकी सांठगांठ बन जाती है। जो जगत सिंह है नूरपुर का और साथ में सूर्यसेन, उनके बीच सांठगांठ हो जाती है। और जो आपका करोड़िया खतरी वजीर है या जो एडमिनिस्ट्रेशन को चला रहा था सूर्यसेन जब नाबालिग था, तो उसको क्या किया जाता है, पुनिश किया जाता है। नेक्स्ट वन इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होती है कि उन 1641 में क्या होता है कि जगत सिंह एक रिवोल्ट करता है, मुगलों के अगेंस्ट होता है। और जो यहाँ पर मुगल क्या करते हैं, गुलेर का राजा है एक मान सिंह, उसको इसको दबाने के लिए भेजते हैं, इस विद्रोह को दबाने के लिए भेजते हैं। और एक बैटल होती है किसके आस पड़ोस में, एक रानीताल के नियर बाई, इसको रानीताल का युद्ध भी कहा जाता है। और ये किस और किसके बीच होता है, तो एक साइड जगत सिंह है आपके पूरे मीन्स जो सेना है उसकी सुसज्जित है, और दूसरी साइड जो है गुलेर है। और ये क्या करते हैं, आपस में लड़ते हैं। और इसमें क्या होता है, सूर्य सेन भी हेल्प करता है। क्यों करता है, क्योंकि आपको पता है वो नहीं चाहता है ये हेल्प करना, पर मजबूरी में उसे हेल्प करनी पड़ती है, क्योंकि उसकी जो रानी है वो कहाँ से बिलोंग करती है, वो नूरपुर से बिलोंग करती है। और जगत सिंह वॉज डिफीटेड, इसमें जगत सिंह की हार होती है। और सूर्य सेन को भी क्या करना पड़ता है, बैटलफील्ड से भागना पड़ता है। जब वो रास्ते में होता है तो एक मंडी का जो नारायण लाला है वो क्या करता है, हेल्प करता है उसकी। और यही नारायण लाला को क्या किया था, जो खरोड़िया खत्री था उसने अपमानित किया था, और ये राणाओं के यहाँ जॉब भी करता था। और होता क्या है कि एक अफवाह फैल जाती है मंडी में कि ये जो सूर्य सेन है वो मर गया हुआ है, तो जो उसकी पत्नी है वो सती होने जा रही है। तो जो ये नारायण लाला है, ये जैसे हनुमान जो सीता माँ है उनकी हेल्प करने के लिए जाते हैं, एक अंगूठी देते हैं कि राम आपकी खोज में है। तो उसी तरह ये लाला जो है, नारायण लाला, वो कहाँ जाते हैं, जो मंडी रियासत है वहाँ पर जाते हैं और सूरज सेन के राज दरबार में जाकर उस रानी को अंगूठी दिखाते हैं और उस सती होने से बच जाती है। तो I hope आपको यहाँ तक ये बात क्लियर हो जा हो गई होगी। तो आगे आगे चलते हैं, आगे वाली जो स्लाइड है उसको कंटिन्यू करते हैं। तो कंटिन्यू करते हैं, सूरज सेन ने क्या किया कि जो सूरज सेन था वो भी क्या था, ड्रीमी राजा था, मीन्स एक लालची बोले या ड्रीमी बोले या अपनी शक्ति को बढ़ाना चाहता था। तो उसने क्या किया, जो बड़ा बंगाल वाला रीजन है, वर्तमान में ये बड़ा बंगाल वाला रीजन कुल्लू और जो कांगड़ा है उस वाले क्षेत्र में देखने को मिलता है। पुराने समय में ये, ये एक अलग सी रियासत हुआ करती थी। तो उसने क्या किया, जो ब, जो बड़ा जो ये उसने अटैक किया और जो बड़ा बंगाल के राणा हुआ करते थे उस, उस वक्त, तो उन्होंने क्या किया कि कुल्लू का राजा जो जगत सिंह था उस उस उससे हेल्प ली। उससे हेल्प क्यों ली, क्योंकि जो कुल्लू कुल्लू का मतलब कुल्लू का राजा जगत सिंह था, उसकी पत्नी जो थी वो बड़ा बंगाल से हुआ करती थी। और सूरज सेन क्या होता है, डिफीट हो जाता है और जो कर्णपुर शमशेरपुर जो फोर्ट है वो जगत सिंह के कब्जे में आ जाते हैं। साथ में जो अभी वीर विलिंग है जो पैराग्लाइडिंग के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है, वो भी किसके अधीन आ जाता है, कुल्लू के अधीन आ जाता है। तो I hope आपको यहाँ तक समझ आई होगी कि जो सूरज सेन है अटैक करता है बड़ा बंगाल के ऊपर और साथ में जो कुल्लू कुल्लू का राजा जगत सिंह है उससे बड़ा बंगाल के जो राणा है वो हेल्प मांगते हैं और सूरज सेन की इसमें क्या होती है, हार होती है। और हार होने के बाद जो ये कर्णपुर है, इंपॉर्टेंट चीज़ है ये, क्योंकि फोर्ट थे शमशेरपुर फोर्ट, ये मंडी के अधीन हुआ करते थे, पर इसके ऊपर किसने मतलब किसने इसको अपने अधीन कर लिया, तो जगत सिंह जो कुल्लू के राजा है उन्होंने अटैक कर लिया। दोस्तों यहाँ पर कंफ्यूज मत होना, क्योंकि एक जगत सिंह नूरपुर के भी है और एक जगत सिंह कुल्लू के भी है। ये कुल्लू की बात चली हुई है और पीछे हमने बात की जो आपका नूरपुर का राजा था उसके बारे में बात की। और होता क्या है कि इसके साथ ही क्या होता है कि जो ये Drang area come under the Kullu, और द्रंग एरिया भी क्या आ जाता है, कुल्लू के अधीन आ जाता है। आफ्टर फ्यू टाइम टाइम के बाद क्या होता है, एक बैटल होती है किसके बीच, सूरज सेन और जो गुलेर का रा, राजा मान सिंह है, और मान जो मंडी किंग है इसमें भी हार जाता है, और जो गुलेर का किंग है मान सिंह वो क्या करता है, मंडी को लूटता है। साथ में कलार और कमला फोर्ट इंपॉर्टेंट है, कलार और कमला फोर्ट किस ज़िले में है उसको भी अपने अधीन करता है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जो आपका कमला फोर्ट का रियल कंस्ट्रक्ट कंस्ट्रक्टर है, मीन्स जो रियल निर्माता है, वास्तविक जो इसका निर्माण करता है वो जो है सूरज सेन है। और माना जाता है कि इस व्यक्ति ने 1625 एडी में क्या किया था, इसको बनवाया था। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जो सूरज सेन है एक डिप्लोमेसी करते हैं, कूटनीति को अपनाते हैं। अनंतपुर का एक राणा है और उसके साथ उसकी मीन्स जो हमारे सूर्य सेन है उसकी बनती नहीं है, वो जो उस राणा को अपने अधीन करना चाहता है तो एक षड्यंत्र रचाता है वो। उसके दरबार में एक वजीर है और वजीर का नाम है जालपू। वो क्या करता है, उस जालपू को राज दरबार से भगा देता है, उसका बाइकआउट करता है, उसका मुंह काला कर देता है और वो जो है वो चला जाता है, आपका जो अनंतपुर का राणा है उसको शेल्टर देता है और लंबे समय तक वो वहाँ पर रहता है। और क्या होता है, विश्वास जीत लेता है जो राणा है वहाँ का, उसका विश्वास भी जीत लेता है और साथ में उसकी जो पत्नी है उसका विश्वास भी जीत लेता है। और विश्वास जीतने के बाद एक दिन क्या करता है कि वो उनके मतलब वहाँ मंदिर है और वो जो अनंतपुर के राणा की पत्नी है उनसे एक रिक्वेस्ट करता है कि मैं क्या करना चाहता हूँ, अपने कुल की जो लेडी है उनको यहाँ लाना चाहता हूँ और मंदिर में दर्शन करवाना चाहता चाहता हूँ, पर इन लेडी जो ये लेडीज़ है उनको पालकियों में लाना पड़ेगा। तो वो जो है राणा की जो वाइफ है वो मान जाती है। वो जाकर ये सारी की सारी बात सूर्यसेन से कहता है और सूर्यसेन क्या करता है, हथियार के साथ जो है सैनिकों को पालिकियों में भेजता है और जब वो अंदर पहुंचते हैं तो अनंतपुर का जो राणा है उसके ऊपर अटैक करके अनंतपुर को अपने अधीन कर लेते हैं। तो ये थी डिप्लोमेसी, ये था षड्यंत्र। तो यहाँ से आपको अच्छे से पता चल गया होगा, I hope कि आपको ये पता चल गया होगा। नेक्स्ट वन है सूर्यसेन। तो सूर्यसेन की जो मैरिज होती है, मैंने आपको पहले भी बताया कि ये जगत सिंह था नूरपुर का राजा, उसकी बेटी के साथ होता है होता है विवाह उसका। और जो ये जगत सिंह है उसको संधोल का एरिया देता है एज अ दहेज। तो आपके लिए इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों, एच पी एस या जो आपका एलाइड सर्विसेज है, नायब तहसीलदार है, ऐसे क्वेश्चन वहाँ पर पूछे जाते हैं कि किस नूरपुर के राजा ने मंडी के राजा को संधोल को दहेज के रूप में दिया था। तो आप आपको किसका नाम लिखना है आप अच्छे से जानते हैं। नेक्स्ट वन जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, सेकंड मैरिज उसके साथ जो हुई थी, जो कटोच किंग था कांगड़ा का, उसके साथ हुई थी। सॉरी, कटोच जो राजा था कांगड़ा का, उसकी बेटी से हुई थी। और जो ये कटोच राजा था उस उसने क्या किया था, उसको दहेज के रूप में खनकरी रीजन, खनखरी क्षेत्र पड़ता है कांगड़ा में, उसको दिया था। तो आई होप आपको ये अच्छे से पता चल गया होगा। तो नेक्स्ट वन है कि he married his daughter to Jammu, ये टू की स्पेलिंग गलत लिखी गई है, इसको टू कर लेना। तो वो क्या करता है, जो आपका सूर्यसेन है वो अपनी जो बेटी है उसकी जो शादी है हरि हरिदेव जो एक जम्मू का राजा है उसके साथ करता है। साथ में क्या होता है कि जब उसके अंतिम दिन है, अंतिम घड़ी है, तो चंबा चला जाता है और उसका चंबा में जो पृथ्वी सिंह है उसकी हेल्प करते हैं, क्योंकि आपको पता है कि हरिसेन ने पृथ्वी सिंह की हेल्प की थी और उसका बेटा है वो सूर्यसेन, तो उसकी क्या करता है, हेल्प करता है, वहाँ पर उसको उसका उसका आदर सत्कार करता है और काफ़ी लंबे समय तक जो आपका सूर्यसेन है वो कहाँ पर रहता है, चंबा में रहता है। फिर क्या होता है कि सडनली वो काफ़ी मतलब बीमार पड़ जाता है और वो मंडी आ जाता है। मंडी में आने के बाद वो अपने भाई का मुंह देखना चाहता है। एट द एंड ऑफ उसके भाई का नाम है श्याम सेन, जो अभी आगे राजा बनेंगे। जब हम आगे वाला लेक्चर करेंगे तो वहाँ पर श्याम सेन के बारे में अच्छे से बात करेंगे। तो श्याम सेन से मिलना चाहता है, यहाँ पर दोबारा से स्पेलिंग गलत है, C O U L D। और क्या करना चाहता है कि वो श्याम सेन से मिलना चाहता है, पर श्याम सेन क्या होता है, समय पर नहीं पहुंच पाता है और सूर्यसेन की डेथ हो जाती है। तो I hope आपको यहाँ तक पता चला होगा, यहाँ से क्वेश्चन ढेर सारे बनते हैं। सर और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़, यहाँ पर एक चीज़ मैं छोड़ गया हूँ, तो ये जो सूर्यसेन है इसने दमदमा पैलेस भी बनाया। दमदमा पैलेस आपसे पूछ सकते हैं कहाँ पर है, तो ये मंडी में देखने को मिलता है। किस राजा ने बनाया, तो ये जो था आपका सूर्यसेन था। नेक्स्ट वन इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसके जो थे अठारह बेटे थे, पर उसके समय ही सारे के सारे मर जाते हैं, तो इसे टेंशन हो जाती है कि इसका उत्तराधिकारी कौन बने। तो उत्तराधिकारी ना मिलने की वजह से ये क्या करते हैं, सूर्यसेन जो है, सूर्यसेन क्या करते हैं कि अपना जो सारा का सारा राजपाट है वो माधव को दे देते हैं। माधव का मतलब होता है श्री कृष्ण को दे देते हैं। और साथ में क्या करते हैं कि माधव को, माधव की ये क्या करते हैं, सिल्वर की मूर्ति भी बनाते हैं। जब आ, आपकी शिवरात्रि का मेला मनाया जाता है मंडी में, तो उस जो मूर्ति को क्या किया जाता है, वहाँ पर प्रदर्शित किया जाता है, मीन्स भूतनाथ के टेम्पल के सामने लाया जाता है। तो I hope आपको ये बातें समझ आ गई होगी, जो आपके एग्ज़ाम ऑफ पॉइंट के व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये आपके हिमाचल के जितने भी एग्ज़ाम होते हैं वहाँ पर हेल्प करेगी। नेक्स्ट नेक्स्ट वन जो स्लाइड है, तो यहाँ पर बसोली पेंटिंग की बात की हुई है, क्योंकि जगत सिंह ने चंबा को जीता था, उसके बाद बसोली के ऊपर भी अटैक किया था। तो बसोली के जो कलाकार थे वो मतलब जो आपके गुलेर और जो नूरपुर का मलगुलेर वाला रीजन था वहाँ पर आगे थे। तो ये बसोली की पेंटिंग है और हिमा जो ये हमारे हिमाचल प्रदेश की सबसे पुरानी पेंटिंग मानी जाती है। बसोली जो रीजन है ये जम्मू कश्मीर में देखने को मिलता है और जो कठुआ डिस्ट्रिक्ट है वो उस रीजन में देखने को मिल सकता है, देखने को मिलता है। ये देख सकते हैं इसके जो इसके जो चित्र है वो पूरे के पूरे जो है आपके प्राकृतिक जो प्रेम है उसके ऊपर डिपेंड है। और साथ में जो है यहाँ पर नेचुरल कलर का अच्छे से आपको मीन्स देखने को मिलता है इस छायाचित्र से। और जो राधा और श्री कृष्ण की प्रेम कहानियाँ के ऊपर आधारित है और नारी जो प्रेम है उसके ऊपर ये जो बसोली पेंटिंग है वो आधारित है। आपको ये चीज़ें अच्छे से याद रखनी है। नेक्स्ट वन जो है आपके लिए इम्पोर्टेंट है, जो आपको देखना है कि कौन कौन सा पोर्शन इंपॉर्टेंट है। तो दमदमा पैलेस एट मंडी तो कुछ एक ऐसे देखने को मिलता है जिसका निर्माण सूर्यसेन ने करवाया था। आपसे डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि दमदमा महल किस जिले में है, तो मंडी में है, और किस राजा के समय में बना था, तो ये जो था आपका मंडी का राजा जो सूर्यसेन था उसके समय में बना था। आप ये जो दमदमा महल है कुछ इस तरह का देखने को मिलता है। अगर आप मंडी में जाते हैं तो इस, इसको, इसकी विजिट कर सकते हैं। ये क्या है, एक हिस्टोरिकल पैलेस है। तो दोस्तों हिस्टोरिकल पैलेस जिसका हिस्ट्री में क्या होता है, कहीं ना कहीं लिखित विवरण देखने को मिलता है, उसको हिस्टोरिकल पैलेस बोलते हैं। तो ये कुछ ऐसा देखने को मिलता है, आप इसको अच्छे से देख सकते हैं। नेक्स्ट वन जो इम्पॉर्टेंट है वो है यस्टरडे के जो आंसर है, जो यस्टरडे हमने मैंने क्वेश्चन पूछे थे उसके कुछ एक आंसर है। तो उसके आंसर जो है, पहला क्वेश्चन था who is government head in state, तो राज्य में सरकार का मुखिया कौन होता है। तो दोस्तों ये सीएम होता है। जो राज्य में सरकार का मुखिया होता है वो कौन होता है, सीएम होता है। ये आपको अच्छे से याद रखना है। यहाँ पर गवर्नमेंट के हेड की बात की हुई है, ये स्पेशली ध्यान रखना है, सरकार का मुखिया कौन होता है राज्य में, तो वो होता है आपका सीएम। नेक्स्ट वन जो क्वेश्चन है वो क्वेश्चन है on which day national voter day is celebrated. तो ये जो होता है 25 जो जनवरी होता है उस दिन को ये मनाया जाता है, 25 जनवरी को ये डे मनाया जाता है। तो आपको अच्छे से याद रखना, आई होप आपको इसका पता चल गया होगा। नेक्स्ट वन है which is highest peak in the southern India, दक्षिण दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है। तो दोस्तों ये जो है अनाईमुड़ी है। कौन सी है? अनाईमुड़ी है। और ये अनाईमुड़ी कहाँ पर है, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट बन जाता है। जो अनाईमुड़ी है वो आपकी केरल में है। कहाँ पर है? केरल में है। और केरल में भी कहाँ, कोचीन से 14 किलोमीटर दूर है। कोचीन से 14 किलोमीटर दूर है। इस कोचीन को अरब की रानी भी कहा जाता है। तो ये आपको इंपॉर्टेंट चीज़ें याद रखनी है कि कहाँ पर है, तो आपको कोचीन में देखने को मिलती है। नेक्स्ट वन इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ से क्या याद रखनी है कि ये जो आपका पश्चिमी घाट है, पश्चिमी घाट जो है दोस्तों, ये जो है ये आपका दक्षिण भारत का मैप है, थोड़ा सा इस तरह का, इसको क्या बोलते हैं, प्रायद्वीपीय भारत बोलते हैं। और इसके कम से कम 150 या 200 किलोमीटर इस साइड आओगे तो ये इसको, इस वाले जो ये वाली ट्रैप बनती है इसको बोलते हैं पश्चिमी घाट। और जो ये आपकी अनाईमुड़ी है ये इसी रीजन में देखने को मिलती है। बोलने का मतलब पश्चिमी घाट की भी सबसे ऊंची चोटी है और साथ में आपकी जो दक्षिणतम भारत है उसकी भी ये सबसे ऊंची चोटी है। कोचिन से कुछ दूरी पर स्थित है और कोचिन क्या है, एक आपका हवाई अड्डा भी है। तो ये आपको अच्छे से याद रखना है। नेक्स्ट वन इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि इसकी जो ऊंचाई है वो है छब्बीस सतानवे मीटर। ये आगे भी दिखाऊंगा मैं आपको, इसकी पिक्चर दिखाऊंगा, पर आपको इसको अच्छे से याद रखना है। आई होप आपको इसके बारे में पता चल गया होगा। नेक्स्ट वन है under which summit I M F. तो इसकी जो फुल फॉर्म है वो आपसे पूछी थी, किसी मतलब पर्सन ने इस भी कमेंट सेक्शन में इसका आंसर नहीं दिया है। तो आई मैं आपसे होप करता हूं कि आप आंसर करें प्लीज़। तो उससे क्या होगा कि आपकी इम्प्रूवमेंट होगी। और अगर आप बिना देखे आंसर कर रहे हैं तो बोलने का मतलब है एमसीक्यू जो आपके सामने क्या लगे जब आएगा और आपको ऑप्शन मिलेंगे तो आप काफ़ी ईजिली उसको टैकल कर पाओगे। तो ये आपको अच्छे से याद रखना है। तो इस, इसकी जो स्थापना हुई थी, कौन सा समिट था, तो वो समिट था ब्रेटन वुड। तो ब्रेटन वुड जो समिट था उसमें इसकी स्थापना हुई थी। ये जो था उन्नीस सौ चौवालीस में हुआ था, 1944 में हुआ था। और ये इसमें उद्योग उद्योगपतियों का इस समिट था, उसमें इसकी स्थापना की बात कही गई थी। नेक्स्ट वन जो है, who is permanent representative of India in UN. तो भारत का जो स्थायी प्रतिनिधि है संयुक्त राष्ट्र में वो कौन है? तो ये टी एस त्रिमूर्ति है। कौन है? त्रिमूर्ति है, जो हमारे क्या है, permanent representative in UN. Next one जो क्वेश्चन है वो आपका लास्ट क्वेश्चन था ये। नेक्स्ट वन जो है आपको कुछ एक छाया चित्र दिख, दिखाऊंगा मैं। ईवीएम ये वोटिंग डे से संबंधित है, तो यहाँ देख सकते हैं आप इस, इसके साथ इसको इंटरलिंक कर सकते हैं। नेक्स्ट वन ये आईएमएफ की का लोगो है, इसको भी आप देख सकते हैं। ये हमारे क्या है, यूएन में टी एस त्रिमूर्ति है, इनकी कुछ पिक्चर इस तरह देखने को मिलती है। और नेक्स्ट वन जो है अनाईमुड़ी, आपकी इस तरह की जो मीन्स एक चोटी है वो देखने को मिलती है। और ये नीलगिरी और साथ में अन्नामलाई या जिसको एलिफेंट हिल बोलते हैं उसके बीच में ये देखने को मिलती है। तो इसकी हाइट यहाँ पर देख सकते हैं आप, इस मतलब व्यू से आप इसको याद रख सकते हैं। नेक्स्ट वन जो आज, आज के क्वेश्चन है, who wrote Bharat Natyashastra. तो भारत नाट्यशास्त्र किस व्यक्ति ने लिखी है? इंडियन नेशनल कैलेंडर, भारत का राष्ट्रीय जो कैलेंडर है वो किस संवत पर आधारित है? How many state have legislative council in our country. हमारे देश के अंदर कितने मतलब राज्यों में विधान परिषद है। ये आपको अच्छे से याद रखना है, विधान परिषद। ये एज जैसे सेंटर में राज्यसभा होता है वैसे ही विधान परिषद आपको देखने को मिलती है। When C A C P was formed, आपने पहले इसकी फुल फॉर्म पता करनी है, फिर क्या करना है कि इसकी स्थापना कब हुई उसके बारे में बताना है। What is a formula of time if the distance and speed is given, तो आपको इसका फॉर्मूला लिख, लिखना है। अगर आपके पास डिस्टेंस होता है दूरी, स्पीड होता है चाल, और आपका जो टाइम होता है समय, अगर आपको दो चीज़ें दी हुई है तो आप वहाँ से टाइम कैसे निकालोगे, ये आपको उसका फॉर्मूला लिखना है। नेक्स्ट वन क्वेश्चन है, if a car driver is driving car in the tyre of that car which type of motion is. तो मान लो एक ड्राइवर कार चला रहा है, तो कार चलाते वक्त जो मलकार जो चल रही है उस वक्त टायर में कौन सी गति होती है, तो आपको उस गति का नाम बताना है। जो मोशन होती है और डिफरेंट डिफरेंट टाइप की होती है, तो टायर में किस तरह की मोशन देखने को मिलती है। आई होप आपको समझ आया होगा। अ, मैं आशा करता हूँ कि अपने आप को खुश रखिए, अपने परिवार को खुश रखिए। जय हिंद।